आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सोया बड़ी की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी, जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए ऐसी मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम पहले एक कुकर में एक चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। अब ऑयल गर्म हो गया है तो अब हम इसमें वन थर्टी स्पून जीरा ऐड करेंगे। जैसे ही जीरा चटकने लगेगा, तब हम इसमें वन थर्टी स्पून लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हल्का सा सोते करेंगे। अब हम इसमें वन थर्ड कप कटी हुई प्याज डालेंगे और इसे भी हल्का सा सोते करेंगे। अब हम इसमें हाफ कप कटे हुए आलू को ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने दो छोटी साइज़ के आलू को कट करके लिया है। अब हम इसमें वन थर्टी स्पून हल्दी पाउडर डालकर इसे मिक्स करेंगे। अब स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। अब इसमें वन फोर्थ कप कटे हुए टमाटर को डालेंगे और एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें 200 ग्राम सोया बड़ी को ऐड करेंगे, जिसे मैंने पाँच से दस मिनट तक गर्म पानी में भिगोकर उसका एक्स्ट्रा पानी निकाल कर लिया है। अब इसे अच्छे से सारे मसालों के साथ मिक्स करेंगे। अब हम इसमें एक कप पानी डालकर अब इसे अच्छे से सारे मसालों के साथ मिक्स करेंगे। इसे एक सीटी आने तक पकने देते हैं। अब एक सीटी आने के बाद हमारी सोयाबड़ी की सब्जी रेडी हो गई है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। और इस तरह से अगर आप सोयाबड़ी की सब्जी बनाएंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। इस सोयाबड़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हमारी सोयाबड़ी की गर्मा गर्म सब्जी तैयार है। और सोयाबड़ी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसमें हाई प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए इसे कम से कम हफ्ते में एक से दो बार ज़रूर बनाना चाहिए। इस तरह से आप सब्जी भी बना सकते हैं, पुलाव में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और आपकी अपनी चैनल भावुस किचन को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए अब मिलते हैं ऐसी एक नई और unique रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.